नमस्क्राव दोस्तों इनफोकस सिविल अकैडमी में आप सभी का स्वागत है दोस्तों जैसे कि आप लोग जानते हैं कि हम लोग ROAROP प्रिक्षया की तेयारी के लिए डेली बेसेश पर हिंदी की बहतरीन क्यारी कर रहЕ हैं जिसमें, हम पूछा जैता है मेंस की परिक्षा में, उन्स सभी को समगर तरीके से तैयारी करते हुए चल रहे हैं, इस क्रम में आपकी तीन से चार कक्षाएं हो चुकी हैं, आज की इस कक्षा में हम लोग देखेंगे, यह सारी चीजे जो आपकी बगल की स्क्रीन पर देख रही हैं, और इसमें देखिए हम लोग जो सबसे पहला चीज है जो ऐसे कोटेशन हम लोग डेली बेसिस पर तयार करते हैं जो ना किवल आपके निबन की परिक्षा की लिहाद से इंपोर्टेंट हो सकता है बलकि साथ ही आप इसको जीस मेंस के भी आंसर में लिख सकते हैं अगर आप UPSC, UP PCS या BEO परिक्षा की त्यारी करते हैं अब देखिए इसमें जो आज का कोटेशन है वो सुदर्शन फाकिर सापका एक बहुत ही बहतरीन शेयर है मेरा कातिल ही मेरा मुंसिफ है मुंसिफ बोलते हैं जज को जो आपके लोवर लेविल के जज होते हैं उनको मुंसिफ बोला जाता है तो मेरा कातिल ही मेरा मुंसिफ है क्या मेरे हक में फैसला देगा अब देखिए यहां पर कुछ जगों पर यहां पर नहीं होना चाहिए क्योंकि जो एक मात्राओं का अंतर है रदीफ काफिया उस सबके रदीफ काफिया तो खेज नहीं है परन्तु जो मुझे लगता है कि यहां पर आप इसको ऐसे ही पढ़िए कि मेरा कातिल ही मेरा मुंसिफ है क्या मेरे हक में फैसला देगा अब इसमें सबसे पहली बात कि आ आप सेर लिखने हो कोई भी तो वहां पर जरूरी है कि आप नुक्ताओं का ध्यान रखिये इसको आप ब्लैक पैंसे लिखेंगे वैसे भी तो यह वैसे भी आपके एक्जामिनर के नजरों में तुरंत आ जाएगा और इसलिए से जरूरी है कि आप जैसे कातिल में है मुंस पर किया है इसमें का गया है कि मेरा गातिल ही मिनसेफ है तरसल इसमें यह का रहे है lui одной में मेरय के या मेरा कातिलrift ले वह कहारी है कि उना चेह करना है जो भम च्д mentor ऑपने हैं कि त्रसक्राइव से लिख यह पराध है शबैटे नमेधार पादों पर बैठे लोग रख है तो इसी पर छोट करते हूँ सुदर्शन फाकिर साब कह रहे हैं कि मेरा कातिल ही मेरा मुनसिफ है क्या मेरे हक में फैसला देगा तो इसको आप जो है निया वस्तर से रिलेटेड कई सारे आपके कोट्रेश निबंद आते हैं या फिर आपके जीयस में भी आंसर्स पूछे जाते हैं उन में भी आप इसको आसानी कोट कर सकते हैं में उसके बाद देखिए अगला जूआ रहा है शुद्र सब्र इसमें देखिए पहला वर्ड है सौहाद्र तो देखिए सौहाद्र एक बहुत कॉमन वर्ड जिसको ज्यादा तर लोग इसी प्रकार से लिखते हैं सौहाद है और जब वो लिखते हैं तो यह दरसल इसमें दा में भी कर देते हैं उपर यह भी कर देते हैं यह गलत है यहां पर आप दा में ना लगाएं आप लोगों दिख रहा है यह चीज़ चलिए मारकल चेंज कर देता हूं करें तो यह दिखिए दम ऐसे न हो करके बलकि यह आप ठादेंगे यह सवहाद्र हो जाएगा तो यह सवहाद है ना कि सोहाद्र थीक है तो आप इससे इस को याद कर सकते हैं अन्जली एक कई सारी लड़कियों लूग नाम भी होता है जय सक मैंने अभी तिलांजली में भी बता था तो अंजली में हमेशा जो 뜨 있는 हियोगा यह ठाकर यहाँ पर मेरे ली होगा अंजली ठीक है और ऐसे ही अगर आप तिलांजली लिखकी हैं तो दो इसे प्रकास देखिए आगे हैं भासकर तो भासकर जो है उसको कई लोग भासकर लिख देते हैं यह लिख देते हैं तो यह वाला भासकर नहों करके बलकि यहां पर यह वाला भासकर हो गए यानि आधा सा जो बनेगा वह आपका यह वाला सा बनेगा तो इन सब चीजों को आप ध्यान रखिएगा यह अक्सर पूछे जाते हों चुकि आप इसका प्रणंसियेशन भी उसी प्रकार से करते हैं जो गलत होता है तो वैसे ही लिखने में भी आ जाता है तो इसलिए आप इन सब चीजों को ध्यान लखिएगा और एक बात और मुझे आप से पूछनी है कि जो कल का जैसे वीडियो था तो उसमें प्रोजेक्टर पे ही पढ़ाऊं वह ज्यादा आप लोगों के लिए उप्योगी होगा या आप लोग कर्प्या करके हमें बताएंगे जिससे कि मुझे एक स्थिती स्पस्ट हो सकेगी तो चलिए अगला देखते हैं तद्भो तत्सम तो तद्भो है सबसे पहला देखिए तो आख का तत्भो आख का जो तत्सम है वह हता है अक्षी तो आक्षि का तत्भव तो अक्षी से यह आख बन गया है और इसमें देखेगा आप लोग देखेंगे कि जब यह हम परवाची बिसमें पहले पहले या आया था तो आख का Ahshi था और चक्षु था या फिर के परियाईवाची यानि आख का ही पूछ है कि आपकर तत्सम क्या होगा और उसमें वह लोग पूछ लेंगे चक्चु भी डाल देंगे अ तो ऐसे करके आप लोगों को confuse कर सकते हैं, इसमें आप लोगों ध्यान रखना है कि यह सारे पर्याइवाची तो हैं पर जो तत्सम है इसका वो अक्षी है, आसे आक्षी, आसे आंक, तो ऐसे करके आप इसको याद कर सकते हैं, अगला देखिये छिलका, छिलका को शंकल बोलत यह एक इंपोर्टंट सब्द जो आप लोग गइंदे सहार इसके सबसे पहली नहसे पिया अगर आते हैं। वाक्यान के छिए इसमर्ड करना प्रदनी सबसे पहला पीने के प्याला तो मदरीया पिने का प्याला जो था करीए उसका चाषक było बोलते हैं चशक और यहां पर देखिए चशक में ये वाला सा है और इसमें जो हो सकता है वो option में आपके ये भी सा रख दें ये भी सा रख दें तो वो सब आप लोग देखते रहेगा तो थोड़ा सा इन सब चीजों पर भी ध्यान दे या फिर हो सकता है ये सुद्ध अशुद में ही प समवेद्या तो ये देखिए आपका जो समवेदना सब्द है समवेदना सब्द से बना है समवेद्य और इसका मतलब होता है कि जो अनभो करने योग है ठीक है उसके बाद देखिए कि ऐसी प्रसंसा जिससे निंदा का भाव निकले अब देखिए एक अपस्तुति शब्द जो है अब स्तुति शब्द इसका मतलब होता है कि इस तरह कि किसी की स्तुति करना जिससे की निंदा का भाव निकले तो जैसा कि आप लोग अगर यादो आपको शोले मुवी में एक बहुत ही अच्छा डैलोग है जब जो अमिता बच्चन रिष्टा लेके जाते हैं धर्में हो जाता है दो रोज पीता है फिर इस तरीके से बहुत अच्छी तरीके से फ्रसंसा भी करते हैं । इसमें पूरा निंदाग भाव निकलता है तो यहां पर अप्संत्यूति का मतलब वही है Aegis तरीके इस तरीके सael्जा करना जिसमें णिंदाग भाव निकले उसके बाद देखिए, सब्द विलोंग पे हम लोग आते हैं, सब्द विलोंग में आपका जो पहला सब्द है, वो है जारज, जारज सब्द, जारज और इसका उल्टा होता है औरस, औरस का मतलब आपका अपना जो मतलब चाइल्ड है और जारज का मतलब जो एडॉप्टेड वन है उसको कह सकते हैं तो जारज का औरस बहुत ज्यादा इंपोर्टेंट है यह कई-कई बार यह पूछा गया है यह वर्ड तो इसको आप लोग ध्यान रख लेंगे उसके बाद क कई सारी चीज़ें देखिए इसमें आप लोगों को हो सकता है कि कुछ बार कॉमन भी मिले दरसल यह कई-सारी किताबों का अम लोग मिक्स करके इसमें कंपाइल करके इससे नोट्स बनाते हैं तो उसमें थोड़ी बहुत यह संभावना रहती है कि अब देखिए एक किताब में क्या पहले हुआ है क्या नहीं हुआ है उसको तो आप लोग मार करके हटा सकते हैं परन्तु कई-कई किताबों की जब बाद आती है तो थोड़ा सा मुश्किल होते जाता है हाला कि हम लोग की हर संभव कोशिश रहती है कि हम लोग उन सभी वर्ट को अटा दें जो अल्रेडी हो चुके हैं परन्तु कहीं न कहीं यह गुंजाइश बनी रहती है थोड़ा वहुत उसमें कभी-कभी मिली जाते है क्योंकि कई-कई बार एक चीज बढ़ा है मश्रिन का रूक्ष और यह देखे रूप्ष्न पर बड़ा रूभ क turbulगों को ध्यान रखना है मश्रिन का रूख्ष्न करूख्स ये कई-कई-कई बार यह भी वर्ड पूचा गया है इसको भी आप लोग का वीडियो के माध्यम से प्रोग्राम अभी शुरू हुआ है तो इसमें हम लोग एक बार फिर से दो दिन लगबार नया कराएंगे एक दिन अम लोग पुराना पहले करा चुके हैं उसको भी कराएंगे ताकि जो नए बच्चे उन लोगों को भी लाब हो सके और जो प सबसे पहले परियाव अच्छी जो आप लोगों को इदर दिख रहा है वह व्यों का अभी अम लोग जैसे आकास जो है यह आपका अभी सैथ कुछ दिन पहले ही कराया गया था इसमें आकास जो है वह उसी को व्यों कहते हैं अंबर नभ अब्र अब्र यह वर्ड जो है हमार अनंत गगन ठीक है तो यह सारे वर्ड जो है वह व्यों के परियाव आच्छी है नभ से मिलता है अब्र नभ अब्र इसको आप ऐसे याद कर सकते हैं वाकी अंबर आपको पता ही है कि अंबर का मतलब आकास भी होता है और अंबर का मतलब कपड़ा भी होता है उस दिन भी मै ह्ट उनुम्हें आयतन निलAY आगार आगार आलय और ओख यह पांच पतर हैं ज्याद सब्सक्राइब आसे में इसमें आयतन आगार आलय ओट जैसा कि आपका विद्याव अगर से बनता आगार, आगार हो गया, आयतन, आयतन को आप ध्यान रखिएगा, आयतन थोड़ा से नहीं आए इसमें, ओक, ओक भी नहीं आए, तो आयतन, निलाए, आगार, आलाए, ओक, ये पांच पर्यावाची है, और जीब की अगर बात करें, तो जीब में ज्यादतर ये रस से ही मिलता जुलता है, तो रसना, रसना का मतलब जीब होता है, रसग्या, तो रसना, रस दरसल टेस्ट से समझ लिजए आप उसको, तो रसना, रसग्या, रसिका, ये तीनों जो है, वो मिलते जुलते हैं, इसलिए इनको एक लाइन में भी लिख दिया गया है, ताकि आप लोगों के याद करने में आसानी रहे, चंचला, चंचला का मतलब भी जीब होता है, और चंचला का एक मतलब बिजली भी होता है, तो आप लोग ये भी धियान रखिए गर, चंचला जो है, उसका एक मतलब जीब होता है, और एक मतलब होता है, बिजली, बिजली भी आपको पता है, च सब्सक्राइब कि की सारी लडदों लड़कियों के नाम प्रक्राइब कर सब्सक्राइब–уж्सक्राइब और आपका चंचला ठीक है यह पांच आपके जीब के परियावाची हो गए डेली बेसिस पे आप लोगों केवल तीन तीन दिया जा रहा है बहुत ज्यादा अभी बर्डेन नहीं डाला जा रहा है ताकि आप लोग जैसे ही आपका नोटिफिकेशन आता है या कुछ भी ऐसी ह तो मात्रा है वो और बढ़ा दी जाएगी ताकि आप लोगों को वैसे भी आपके परियावाची वगएर यह बहुत ज्यादा नितक नहीं चलेंगे तो जब यह खतम हो जाएगा तो इसकी जगर पर जो अन्य सेग्मेंट है वो भी यहां पर ले आएंगे फिलाल देगे कि जो प्रशाशनिक शब्दावली है आपकी मेंस पर इक्षाम पूछी जाती है और बीस नंबर कहीं आता है बहुत ज्यादा कंफ्यूजिंग होता है इसको डिट्टो एकदम वैसे ही कि वैसे याद करना रहता है और शब्द में जड़ा सभी हेर फेर नहीं हो सकता है इसमें तो कॉग्णिजेबल ओफेंस जो है यह सबसे पहला वर्ड में आपलों कई बार देखते होंगे कि कॉग्णिजेबल ओफेंस जो है यह पेपर फेपर वगहरा में भी लिखा लिखके आता है तैनिस संग्य अपराध के और फे giys का वर्ड है वह संग्ये आपराध is कॉगनिजेबल ओफेंस बाकि लॉटर्म वह अलग होगी पर मैं यह कॉमन जो आपका बता रहा हूं कि संगे लेबल संग सॉरी कॉगनिजेबल होता है नॉन बेलेबल एक वर्ड होता है तो उस टाइप में इसको देख सकते कंपोजिट अपराद होता है फिलाल कॉगनिजेब ओफेंस मतलब संगे अपराद ओक्ट्रोई ओक्ट्रोई एक वर्ड है ओक्ट्रोई देखिए ओक्ट्रोई जो वर्ड है इसका मतलब होता है चुंगी ओक्ट्रोई वर्ड का मतलब होता है चुंगी ठीक है और यह परकार का कर होता है चुंगी कर तो वह ओक्ट्रोई जो है कॉमर्स वाले लोग इसका नाम सुने होंगे यह पहले आपके अकाउंटिंग में आता था और फिर तो इसको हटा दिया गया उसके बाद देखें कोड ऑफ कंड़क्ट कोड ऑफ कंड़क्ट जो एक वर्ड है उसका मतलब होता है अचार संहिता ठीक है तो आपका जब भी चु अपकी मेंस की परिक्षा में पूछी जाती है इनमें हम लोग देखें सबसे पहला और गोटी बैठाना मतलब युक्ति शफल करना यह दरसल आपके जो । निकलता है यह मोहावरा निकलता है गोटी बैठाना अपनी गोटी आ तरीके से कोई ऐसी ट्रेक लगाना कोई ऐसा जो अपना काम निकालना अपना काम साधना तो उसको कहते हैं कि अपने युक्ति को सफल करना उसको बोलते हैं कि गोटीव बैठा न है मुष्के बाद देखे कलेजा मूं कोमाना मतलब इक दम जो ज्या कहा है तो अगला देखते हैं कि घड़ों पानी पड़ जाना rigt wanna जाना मतलब बहुत ज्यादा रजजित हो गला आप इसी हैमेज बना सकते हैं कि आपके उपर कहीं आ आप जा रहे हैं आप बहुत लज्जित फील करें ऐसा करके आप कुछ एक सोच सकते हैं याद करने के लिए इसको तो फिलहाल आज का जो अमार डे था उसमें इन सारी चीजों को अमने कवर किया और घड़ों पानी पर जाना मुहावरा मुहावरे हम लोग तीन देख लिए प्रसास नहीं यह सभी अब हम लोग तीन-तीन करके चल रहे हैं दीरे दीरे इनके संख्या बढ़ाती रही जाएगी जो कि आप लोगों के जब आप लोगों काफी समय है मई जून तक अपका पेपर होगा तब तक आप लोग तीन-तीन के इसाब से बहुत ज्यादा आपके पास भंडार हो चुका ह होगा ऐसी मेरी आशा है और उम्मीद है कि आप लोगों को हमारा यह जो प्रोग्राम है यह आप लोगों को फाइदे मन दिख रहा होगा बहुत-बहुत धन्यवाद नमस्क्राइब